अगर दुनिया के सबसे तेज आदमी की बात की जाए या फिर बात की जाए मार्सल आर्ट की तो आज भी एक मातर सक्स का चहरा हमारे दिमाग में आता है वो है बूसली जो अपने बिजली जैसे फूर्ती और खतरनाक तेज किसे सेकेंडों में किसी को भी धूल चटा सकते थे दोस्तो वैसे तो बहुत कम लोग होंगे जो बूसली के नाम से वाकिफ नहीं होंगे लेकिन जो उनके बारे में नहीं जानता है उन्हें मैं बता देता हूँ कि बूसली मार्सल आर्ट के बादसाह थे या फिर कह लीजिए उनके जैसा मार्सल आर्ट का हुनरबाज उनके बाद आज तक कोई पैदा ही नहीं हुआ मार्सल आर्ट के बादसाह होने के साथ ही साथ वो हालिवुड फिल्मों के बहुत बड़े इस्टार थे उन्होंने बहुत सारी सुपर हिट फिल्में भी दी है दोस्तों बुरुशली की मृत्तु 32 वर्स की बहुत कम उम्र में हो गई थी जिसके बारे मैं आपको डिटेल में आगे बताऊंगा लेकिन उन्होंने इस छोटे से उम्र में जितना कुछ कर दिखाया था न वो हर किसी के बस की बात नहीं है बुरुशली के जीवन के बारे में बताने से पहले मैं आप से उनके कुछ अधभुद बातों को सेयर करना चाता हूँ जिससे आपके अंदर उनके जीवन को जानने का इंट्रेस्ट और भी बढ़ जाएगा दोस्तों कहा जाता है कि बुरुसली के किक की स्पीड इतनी तेज होती थी कि फिल्म की सूटिंग के बाद उनके फाइटिंग सिन को स्लो करना पड़ता था ताकि स्क्रीन पर यह न लगे कि बुरुसली नकली एक्टिंग कर रहे हैं दोस्तों किसी भी आम इंसान का इतने स्पीड से हाथ पैर चलना पॉसिबल ही नहीं था बुरुसली किसी को भी तीन फिट दूर खड़े होने के बावजूद 0.05 सेकेंड में पंच मार कर गिरा सकते थे जो कि अपने आप में एक अध्भुत टेलेंट था ली भारत के गामा पहलवान के बहुत बड़े प्रसंद सकते गामा पहलवान दुनिया के इकलोते पहलवान थे जिन्हें पूरी जिंदगी कोई भी मात नहीं दे पाया था उन्होंने अपनी बाटी पत्थर के डंबल और औजारों से बनाई थी उनके जैसा पहलवान भारत को अभी तक नहीं मिल सका ये तो हो गई बुसली की कुछ अध्भुद बातने लेकिन चलिए अब मैं उनके लाइफ के बारे में आपको सुरू से बताता हूँ बुसली का जन 27 नौवंबर 1940 को सेन फ्रांसिस्को के चाइना टाउन में हास्पिटल के नर्ज ने दिया था जहां वो पैदा हुए थे उनके पिता का नाम ली होई च्यूएन था जो की चीनी थे और उनकी मा का नाम कैथोलिक था बुसली के पैदा होने के कुछ महिनों के बाद ही उनके पिता पूरे परिवार के साथ अपने जन्म अस्थान होंग कॉंग वापस आ गए होई च्यूएन एक उपेरा इस्टार थे तोस्तो अगर आपको उपेरा के बारे में नहीं पता तो बता दो कि यह एक तरह का नाटकी या संगीत है मतलब इसमें कुछ लोग का ग्रूप एक्टिंग करते हुए गाना गाते हैं इस तरह के संगीत को यूरोपियन कंट्रीज में बहुत पसंद किया जाता है उनके पिता के उपेरा इस्टार होने की वज़र से तीन महिने की आयू में ही डूसली को गोल्डेन गेट गरल नाम के एक फिल्म में एक बच्ची का किरदार मिला और उनका फिल्मे सफर मात्र तीन महिने के छोटी सी उम्र से इस्टार्ट हो गया और देखते ही देखते 16 साल की उम्र तक उन्होंने 20 से जादे फिल्मों में काम किया ली ने अपनी सुरू की पढ़ाई पास के ही एक स्कूल से की जब ली 16 साल के थे तो उन दिनों उनके सहर में कुछ गुंडे आकर बस गये थे जो की आम लोगों को बहुत परिशान किया करते थे इसी लिए वो अपनी और अपनी परिवार की सुरूच्छा के लिए 16 साल की उम्र में मार्सल आर्ट का हुनर सिखना शुरू कर दिया उन्होंने इप मैन से ट्रेनिंग ली जो की एक माने जाने ट्रेनर थे जिन्होंने ली को विंग चुंग नाम के मार्सल आर्ट का अध्वुट तक्निक सिखाया मार्सल आर्ट के नौलेश होने के बाद ली को गुंडों से लड़ने का सौक्षा हो गया था जिसकी वज़े से उनके पिता बहुत परिशान रहते थे और ना चाते हुए भी उन्होंने ब्रूसली को अमेरिका भेज दिया वहां जाकर अपने खर्चों के लिए ब्रूसली ने लोगों को गार्डन में मार्सल आर्ट सिखाना सुरू किया और 20 साल की उम्र में कुछ पैसे जुटा कर यूनिवर्सिटी ओफ वसिंग अटन में एडमिशन ले लिया और वहां भी उन्होंने इस्टुडेंट्स को मार्सल आर्ट की ट्रेनिंग देनी सुरू कर दी इसी बीच उनकी मुलाकात लिंडा एमरी से हुई और उन्होंने लिंडा को अपना दिल दे बैठा और अगस 1964 में शादी कर ली बुसली और लिंडा के दो बच्चे हुए ब्रैंडन ली और शैनन ली बड़े होकर ब्रैंडन जो की अपनी पिता की तरह एक एक्टर बने लेकिन 1993 में दक्रो मुवी के सूटिंग के समय गलती से उन्हें बंदुक की गोली लग गई जिससे उनकी मृत्ती हो गई सैनन ली भी एक अभिनेत्री बनी और 1990 के समय तक उन्होंने कुछ फिल्मों में काम किया लेकिन उसके बाद से उन्होंने एक्टिंग छोड़ दी ब्रूशली शादी के बाद मुवी के कुछ सीन्स के लिए मार्सल आर्ट सिखाने लगे थे फिर 1979 में लॉस एंजलस के चाइना टाउन में उन्होंने मार्सल आर्ट सिखाने के लिए एक ट्रेनिंग सेंटर खोली जहां वा बड़े बड़े अक्टर्स को मार्सल आर्ट की ट्रेनिंग दिया करते थे उसी साल उन्होंने मार्लो नाम की फिल्म में हेल्पिंग एक्टर के तौर पर काम किया था ब्रुषली ने अभी तक बहुत सारी फिल्मों में तो काम किया था लेकिन वा अभी अपनी एक्टिंग के लिए फिमस नहीं हुए थे उनकी पहली बड़ी मूवी 1971 में आई जिसका नाम तबिक बॉस था जो कि एक चाइनिज मूवी थी जिसमें उन्होंने लीड रोल दिया था इस फिल्म की वज़ा से ब्रुषली पुरे दुनिया में प्रसिद्ध हो गये उसके बाद देखते ही देखते अक्टिंग के दुनिया में उन्होंने बड़ी सफलता हांसिल कर ली और फिष्ट आफ फिडी वे आफ ड्रेगन जैसी सूपर हिट फिल्मे दी बुस ली एक अच्छे आर्टिस्ट और पोएट भी थे उन्हें किताब पढ़ने का बहुत सौक था इतनी सफलता के बाद किसी इनसान की जिन्दगी में अफवाहें नाए ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है लोग कहते हैं कि बुलंदी पर पहुँचने के बाद उन्हें नशीली दमाओं के शेवन का सौक पैदा हो गया था वह अपने आपको मार्सल आर्ट का संपूर्ण गुरु बनाने की शनक में जरूरत से जादा अभ्यास करना सुरू कर दिया जिससे उनकी दिमाग की नसें कमजोर पड़ गई थी 20 जुलाई 1973 की साम रुसली के सिर में हलका सा दर्द हुआ उन्होंने दर्द की दवा ली और थोड़े ही देर में वह बिहोस हो गय वहां से तुरंत उन्हें अस्पताल ले जाया गया लेकिन उनकी बिहोसी फिर कभी नहीं तूटी और यह मार्सल आर्ट का बात्सा 32 साल की कम उम्र में ही इस दुनिया को अलविदा कह गया दोस्तों बुसली का कहना था यदि आप किसी चीज के बारे में सोचने में बहुत अधिक समय लगाते हैं तो आप उसे कभी नहीं कर पाएंगे आपका बहमोले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नई inspirational और motivational वीडियो के साथ आता हूँ दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो को मिस्ट नहीं करना चाहते तो क्रिपयाग चैनल को subscribe कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद